Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, जो भीड़ में चलते हैं, वो भीड़ में ही गुम हो जाते हैं और जो अकेले चलते हैं, वो ही इतिहास बनाते हैं। पूरी ज़िंदगी अपनी मजबूरियों को मत कोसते रहो, अपने ऊपर विश्वास करो। तुम्हारे अंदर वो बात है जो हर बाधा को पार कर सकती है। यदि आप उस व्यक्ति को ढूंढ रहे हैं जो आपकी किस्मत बदल दे, एक बार आईने में ज़रूर देख लेना, क्योंकि तुम्हारी किस्मत तुमसे ज़्यादा और कोई नहीं बदल सकता है। जिनका मन साफ होता है, अक्सर ये संसार, ये दुनिया उसी को गलत साबित करने में लग जाती है। लेकिन तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं सब जानता हूँ, कुछ लोगों के कारण तुम अपना मार्ग भटक गए थे, लेकिन आगे से अपने सही रास्ते पर चलते रहना, अब कभी भी सही मार्ग से मत हटना। जीवन में कभी भी समस्याओं को देखकर हार मत मानना। क्या पता इन्हीं समस्याओं के अंदर तुम्हारी एक बड़ी शुरुआत छिपी हो, जो तुम्हारा जीवन बदल कर रख दे। इसलिए कभी भी जिंदगी में समस्या या दुख आने पर परेशान कभी मत होना, क्योंकि सुख दुख एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जहाँ सुख है वहाँ दुख भी है, और जहाँ दुख है वहाँ सुख भी है। आशा और विश्वास कभी गलत नहीं होते हैं, बस ये हम पर निर्भर करता है कि हमें किससे आशा रखनी चाहिए और किस पर विश्वास। अपनी हर परिस्थिति उस ईश्वर पर छोड़ दो, क्योंकि जितना आप जीवन भर में करोगे वो एक ही पल में कर देगा। जिस दिन आपको स्वयं का मूल्य पता लग जाएगा, उस दिन से आपको किसी की निंदा या प्रशंसा से कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। हर अनुभव कुछ ना कुछ हमें सिखाता है। अनुभव अच्छा हो या बुरा, लेकिन कुछ ना कुछ सीख देकर जरूर जाएगा आपको जीवन में। और तुम्हें बार बार ऐसा क्यों लगता है, तुम ऐसा क्यों सोचते हो कि तुम जीवन में कुछ भी नहीं कर पाओगे और तुम्हारे अंदर कोई काबिलियत नहीं है? ऐसा हरगिज़ नहीं है। तुम चाहे अपने लिए कितना गलत सोच लो, लेकिन उस ईश्वर की कृपा का तुम्हें कुछ नहीं मालूम कब किस पर बरस जाए। क्या पता कल सुबह जब तुम जागो और तुम्हारी वो सब काम बन जाए जिसका कि तुमने अनुमान तक न लगाया हो। इसीलिए उनकी कृपा पर विश्वास रखो और अपने लिए नकारात्मक सोच सोचना छोड़ दो। तुम बहुत काबिल इंसान बनने वाले हो और तुम्हारी तकदीर ऐसे चमकेगी जैसे कि आसमान के सितारे, और तुमने ऐसा कभी सोचा भी ना होगा। तो कभी भी दिल छोटा मत किया करो, मायूस होकर मत बैठा करो। उस मालिक के चमत्कारों का कोई भी अंत नहीं है। अगर तुम्हारा भरोसा अपने ईश्वर पर, अपने मालिक के ऊपर दृढ़ हो गया ना, पक्का हो गया, तो वो तुम्हें उस मंजिल तक लेकर जाएगा जहां पहुंचना दुनिया का सपना होगा।
ज़िंदगी अभी ख़त्म नहीं हुई है। ज़िंदगी तो बहुत बड़ी पड़ी है अभी तुम्हारी। अभी तो तुमने जीवन में ढेर सारे सुख देखने हैं, खुशियाँ देखनी हैं। बस हिम्मत और धैर्य की डोर पकड़ कर रखो। बाकी मालिक अपने आप तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक पहुंचाएगा। बहुत कुछ लिखा है परमात्मा ने तुम्हारी तकदीर में। कभी भी अपनी तकदीर को कोसा मत करो, बस मेहनत करना मत छोड़ो। मालिक ने तुम्हें बहुत कुछ देना है। जो लोग मेहनत करने से और सच्चाई का मार्ग चुनते हैं ना, वो परमात्मा भी कभी भी उनका हाथ नहीं छोड़ते हैं। बस तुम मेहनत यूँ ही करते रहो। ज़िंदगी भले ही तुम्हें मुश्किल वक्त ज़रूर दिखा रही है, लेकिन इस बुरे वक्त के बाद तुम्हारा अच्छा वक्त भी ज़रूर आने वाला है। जब वो मालिक तुम्हारे ऊपर मेहर करेंगे ना, तुम्हारा जो परेशान मन, दुखी मन है, वो भी सुकून से भर जाएगा। कभी हार के मत बैठना मेरे बच्चों, सब कुछ बदलने वाला है। और मेरे बच्चे, ज़्यादा मत सोचो इतना ज़िंदगी के बारे में। मैंने जब तुम्हें ये जीवन दिया है तो कुछ तो सोचा होगा ना तुम्हारे बारे में। यदि तुम्हारी किसी काम में आज देर हो भी रही है तो उसे भगवान की इच्छा मानकर, मर्ज़ी मानकर स्वीकार करो। जिस प्रकार एक माता पिता अपने बच्चे को उत्तम से उत्तम भविष्य देने का प्रयास करते हैं, ठीक उसी तरह वो मालिक मैं भी तुम्हें उत्तम से उत्तम ही देना चाहता हूँ। बस तुम अपने ईश्वर पर, मुझ पर भरोसा रखो, ईमानदारी से अपनी बारी का इंतज़ार करो। एक दिन ज़रूर आएगा कि तुम्हारी ज़िंदगी सबसे बेहतरीन होगी। बस तुम कर्म करते रहो और फल की चिंता बिल्कुल भी मत करो। जब भी तुमने किसी का अच्छा सोचा है या किसी की सहायता करी है, लेकिन तुम्हारे साथ उल्टा ही हो जाता है, गलत होता है, लेकिन तुम दुखी मत हुआ करो, क्योंकि तुम अपनी तरफ़ से अच्छे कर्म कर रहे हो। मैं जानता हूँ, जब तुम्हारे ऊपर बुरा समय आया तो तुम्हारे साथ कोई नहीं खड़ा हुआ। बस वो ईश्वर तुम्हारा साथ निभाता रहा, तुम्हारे साथ हमेशा खड़ा रहा। जिनको तुम इतना मानते हो, पूरी श्रद्धा रखते हो, अपने अच्छे बुरे वक्त में तुमने परमात्मा को ही पुकारा है तो वो अभी भी देरी नहीं लगाएँगे। तुम्हारी मदद करने में तुम्हें किसी भी संकट या परेशानी में देख वो तुम्हारी मदद करने दौड़े दौड़े चले आएँगे। ज़्यादा उदास मत हो, ये मुश्किल समय अब और दिन टिकने वाला नहीं है। ये दुख की घड़ियाँ अब जल्द ही समाप्त हो जाएँगी। तुमने अपने अंदर बहुत दुख छिपा रखा है। तुम्हें अपने दुख किसी को बताना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तुम अपने गम सारे अपने अंदर ही रखते हो, तभी तुम्हारा मन बेचैन भी रहता है।
लेकिन मेरे बच्चे, हिम्मत बिल्कुल मत खोना, हार की बिल्कुल मत बैठना। बस तुम्हारा अच्छा वक्त शुरू हो चुका है। बस मेरा नाम जाप करते रहो, मुझे याद करते रहना, मेरा हाथ पकड़ कर रखना। देखना मैं तुम्हारी तकदीर ज़रूर बदल दूंगा। तुम्हें कुछ नहीं पता कि आने वाला कल तुम्हारी तकदीर बदल दे। क्या पता कुछ ऐसा हो जाए जिसकी कि तुमने कभी भी आस ना लगाई हुई हो। इसलिए मालिक के निर्णय में कभी भी संदेह मत किया करो। देर से ही सही वो देता ज़रूर है। बस सही वक्त का धैर्य के साथ इंतज़ार करो, खुशियाँ अवश्य मिलेगी। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।